हेलो दोस्थों, क्या आपको पता है, वाइट साग को एक्विरियम में क्यों नहीं रखा जाता ? वैसे तो आपने बहुत सारे एक्विरियम देखे होंगे, जहां आप बहुत सारे खतरनाख मचलियों को भी देखे होंगे लेकिन हमें ये बिश्वास है कि आपने कभी वाइट साइक को किसी भी एक्वेरियम में नहीं देखा होगा सायद आप ये सोच रहे होंगे कि ग्रेट वाइट साइक दुनिया के सबसे खतरनाख मशली है जो कि Aquarium में रह रह रहे सभी छोटी मच्लियों को खा जाएगी, और Aquarium में देखने आए लोगों को भी नुकसान पोशा सकती है दोस्तो अगर आप ये सोच रहे हैं, तो आप बिलकुल गलत सोच रहे हैं क्यूकि इन सभी खतरनाक मच्लियों को Aquarium में रखा गया है लेकिन केवल वाइट साय को ही एक्वेरियम में कैड क्यों नहीं किया जा सकता है दोस्तों ऐसे नहीं है कि वाइट सार को कैड नहीं किया गया था दोस्तों ऐसे बहुत सारी घटनाय हैं जहां एक्वेरियम में वाइट साय को रखा गया था लेकिन दोस्तों कई वजह को कारण वाइट सार को वो लोग जादा दिन तक एक्विरियम में कैद नहीं कर पाएं दोस्तो इसी के बारे में हम इस वीडियो में बिस्तार से जानेंगे तो दोस्तो आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजेगा चलिए बढ़ते हैं अपने पहले रीजिन की तरफ दोस्तो पहला कारण है डिफिकल्ट टू कैप्चर दोस्तो ग्रेट वाइट सार को पकड़ना बेहदी मुस्किल है कई सारे एक्वेरियम ने ग्रेट वाइट सार को पकड़ने की कोसिस की है जो कि बिलकुल असफल रहे ये सार को सिर्फ पकड़ना ही नहीं बल्कि अपने आपकी रच्छा कर उन्हें काबू में कर पाना भी रहता है जो कि बेहदी मुस्किल काम है दोस्तों इसे पकड़ा नहीं जा सकता इसलिए नहीं कि ये बहुत ही बिसाल है बल्कि इसलिए क्योंकि ये बहुत ही भयानक और खतरनाग भी है ऐसा नहीं है कि कोई सार का आज तक कबजे में ना किया गया हो 1925 के तहट सार को कबजे में भी किया गया है ये सार्क पगड़े जाने के बाद भी एक्वेरियम में सर्वाइब नहीं कर सकती है हलाकि इसका पहला कारण इसका बिसाल सरीर है ये लगबख सतर साल पहले चीज बनाने के लिए कैद की गई थी आश्यरेजन कर देने वाली बात ये है कि इतने कोशिस करने के बावजूर भी ये वाइट सार्क सबसे बड़ी सार्क में से नहीं थी इस सार्क को कैद में सिर्फ एक दिन के लिए रखा गया था ततपश्यात इसको वापस मुक्त कर दिया गया दोस्तों इसके बाद जो दूसरी दिक्कत आती है वो है difficult to transport ग्रेट वाइट सार्क की साइज 20 फीट तक 20 साल अपने भारी वजन के साथ हो सकता है सार्क को पकड़ पाना उसके भारी वजन अथवा लंबाई के साथ बेहद ही मुस्किल होता है इसके साथ ही ग्रेट वाइट सार्क को पकड़ना और कैद करना किसी भी बड़े जोखिन से कम नहीं है ग्रेट वाइट सार्क को कैद करके यात्रा करना भी बहुत कठिन होता है अधिकतर बड़ी मचलियों को एक्क्योरियम में रखना बहुत ही मुस्किल होता है क्योंकि उन्हें जगा बदलने में बहुत परिशानी का सामना करना पड़ता है जिससे सार कत्वा अन्य बड़े मचलियों के जीवन पर संकट हो सकता है दोस्तो इसके बाद जो तीसरा कारण है Lack of Resources एक्वेरियम में घूम रहे या रहने वाले जानवर उसकी सुविधा से सलतुष्ट नहीं हो पाते है उन्हें एक्वेरियम पूरी तरह से अपना समुंदर जैसा प्रतीत नहीं होता है एक्वेरियम जो की माना द्वारा निर्मित किया गया होता है जिसमें कई रिसोर्स इसकी कमी भी होती है एक्वेरियम को बहतरीन बनाने के बावजूर भी बैग्यानिगों का कहना है कि दग्रेट वाइट सार को पकड़ने के लिए हमें उन्हें पहले कुछ महत्रपूर बिवस्था देनी होगी पहला खुला वातावरन वाटल पैनल टैंक जिसमें वो आम तोर पर रह सके जो कि हमारे बनाये गए एक्वेरियम में संभो नहीं है जिसके कारण सार की हालत बहत गंभीर हो जाती है और कोई एक्वेरियम काम नहीं आता है यहां तकी छोटे से सार के लिए भी एक बहतरीन टै पानी मौझूद हो जिसमें सार को रखा जा सके जैसा कि आप इस तज़्वीर में देख सकते हैं एक वाइट सार को रखना बेहदी मुस्किल है जिसके लिए कई सारे एक्वेरियम में भारी मात्रा में पैसे खर्चे कर चुके हैं जिसका कोई भी लाब अब तक नहीं हुआ दोस्तों जो अगली दिक्कत है वो यह है कि गेट इंजर्ड डिविंग कैप्चुर्ड जैसा कि हम सभी जानते हैं कि डग्रेट वाइट सार्क बेहदी खतरनाक और पिसाल होते हैं अगर हम उन्हें संभौता पकड़ने की कोसिस करें तो वाइट सार्क को बिना किसी प्रका प्रकानियों का सामना करना पड़ता है डग्रेट वाइट साथ सोभाविक रूप से रमाना वद्रीस जानवर होते हैं इसका मतलब यह हमेशा तैरना पसंद करते हैं और रास्ता धूंडते रहते हैं इसलिए ग्रेट वाइट सार्क को कई बार टैंक से टक्राते और दोस्तों जो पांचमा खारन है वह यह है कि डग्रेट वाइट सार्क डॉंट लाइक बिंग इन कैपेटिवीटी जी हां दोस्तों सार्क स्वयम को कैद में देखना पसंद नहीं करती है सार्क जैसे खुद को बड़े से सम्मूंद्र में आजाद और अपनापन महसूस करती है वैसा वो एक्वेरियम में नहीं कर पाती है जिससे डग्रेट वाइट सार्क बीहत गुस्से में और घुटन महसूस करने लगती है और बाहर जाने का रास्ता ढूंडती है दूस्तों जैसे हम सभी जानते हैं कि अगर सार्क को सो दूर से खुन की भूट को भी सून ले त जिसके कारण उनकी मौत हो जाती है दोस्तों के वल सार को कैड में पकड़कर रखना ही सिर्फ नहीं है बलकि उसका स्वस्त रहना भी है जो कि इस तरह नामुम्किन है यह साइद एक बड़ा कारण है कि ग्रेट वाइट सार को कैड में नहीं रखा जा सकता दोस्तों जो सोसिस को नुकसान पहुचाते हैं जिससे ग्रेट वाइट सार खुद को भी हाम करते हैं जहां तक सोचा जाए कि सार का अधिकतर परिशान अपने खाने की वज़त से अधिक होते हैं खुले महासागर में जितना उसे आजादी और खाने का सिकार मिल पाता है उतना एक्वेर वाइट सार का असांत रहता है जिसके कारण एक्वेरियम को भारी भरकम नुकसान का सामना करना पड़ता है अगर वाइट सार की स्पीड की बाद की जाये तो इनकी रफ्तार 56 km प्रती घंटा की होती है जो कि एक्वेरियम में उसे उतना अनंद नहीं दे पाती है जो कि गड़ा सा टैंक भी वाइट सार के लिए पर्याप नहीं था लेकिन उन्होंने एक छोटे से सार को लाया जिसकी उम्र केवल 10 महीना ही थी जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब छोटे होते हैं तो वो छोटी मचलियों का सिकार करते हैं लेकिन जैसे जैसे उनकी उम्र बढ़त करना पड़े दोस्तों उसे एक्वेरियम लाने से पहले उस जगह को घेर कर कुछ महीनों तक उसे उसी समुंदर में रखा गया था ताकि वो इस महोल में पूरी तरह से ढ़ल सके दोस्तों पूरी तैयारी के बाद उसे जब एक्वेरियम लाया गया तो वह सौभागे से 6 महीन तक एक्वेरियम में रहा लेकिन दोस्तों समय के साथ धीरे धीरे वह आक्रमक होता गया जिसकी वजह से फिर से उसी समुंदर में छोड़ना पड़ गया लेकिन दोस्तों सबसे हैरान कर देने वाली बात तो यह थी कि उसे आजाद करने के बाद भी बैग्यानिकों को ट्रे च्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करे हम लाइक एम करते हैं एक हजार की उम्मीद है आप पूरा कर देंगे तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे यह अनोखी वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिंद वन्देमार्ण